नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका KB electrical maintenance YouTube channel पर। दोस्तों, आज जो वीडियो हम लेके आए हैं उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि three phase transformer के कनेक्शन किस प्रकार से किए जाते हैं। मेनली हम इसके कनेक्शन दो प्रकार से कर सकते हैं, स्टार या डेल्टा। लेकिन जब हम इसकी प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों के कनेक्शन करते हैं तो उसको हम चार तरीके से कर सकते हैं। पहला स्टार स्टार, प्राइमरी में भी स्टार और सेकेंडरी में भी स्टार। दूसरा डेल्टा डेल्टा, इसका प्राइमरी में भी डेल्टा कर सकते हैं और सेकेंडरी में भी डेल्टा। और तीसरा हम प्राइमरी में स्टार कर सकते हैं और सेकेंडरी में डेल्टा। और चौथा हम प्राइमरी में डेल्टा कर सकते हैं और सेकेंडरी में स्टार। तो जो कनेक्शन होते हैं इसके कनेक्शन इस प्रकार से किए जाते हैं। अगर वो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है तो उसका जो सेकेंडरी वाइंडिंग है उसमें हमेशा star connection किए जाते हैं, जिससे हमें वहाँ पर न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त हो जाता है। लेकिन अगर जो हमारा ट्रांसफार्मर है वो पावर ट्रांसफार्मर है, जो ट्रांसमिशन लाइन में होती है, जनरेशन प्लांट में यूज़ होता है, उसको हम जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उसमें हमेशा delta connection को करते हैं। तो इसमें हम आपको थ्योरिकली बताने वाले हैं इस वीडियो में, लेकिन इसके बाद जो वीडियो लेके आएंगे उसमें हम आपको बताएंगे प्रैक्टिकली, क्योंकि हमारे यहाँ जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है उसके जो कनेक्शन किए गए हैं वो बाहर की साइड ही किए गए हैं। जो सभी वाइंडिंग्स हैं उसके star delta connection बाहर ही हैं, ओपन है। तो हम आपको डायरेक्टली जो ट्रांसफार्मर है उस वहाँ पर जाके उसको दिखाएंगे, जिससे आप समझ जाएंगे कि ये इसके कनेक्शन हैं वो किस प्रकार से किए जाते हैं। अभी तक आपने सिर्फ थ्योरिकली पढ़ा होगा कि कनेक्शन कैसे होते हैं, तो आपको हमेशा कन्फ्यूज़न रहती है कि इसके कनेक्शन इस प्रकार स्टार में कैसे हो जाते हैं, डेल्टा में कैसे हो जाते हैं। तो अब जब आप हमारा जो सेकंड वीडियो देखेंगे तो उसमें आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी, आप एक बार में समझ जाएंगे। तो इसके बाद जो स्टार के कनेक्शन, star delta connection है उसको आप कभी नहीं भूल सकते। तो हम इसमें थ्योरिकली क्यों बता रहे हैं, डायरेक्टली ट्रांसफार्मर के पास ही क्यों नहीं जाके बता दे रहे, तो इसके लिए अगर हम डायरेक्टली बताएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। इसीलिए हम सबसे पहले थ्योरिकली बताने वाले हैं आपको, उसके बाद हम आपको प्रैक्टिकली बताएंगे। तो जो भी दोस्त इसको सिंपल तरीके से समझना चाहते हैं तो वो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, और जो भी दोस्त प्रैक्टिकली समझना चाहते हैं तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे हम वो वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। और अगर आप इलेक्ट्रिकल के कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकली समझना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम ज़्यादातर जो वीडियो लेके आते हैं वो प्रैक्टिकली लेके आते हैं, जिससे आपको उसमें समझने में आसानी होगी। क्योंकि अगर आप प्रैक्टिकली समझेंगे तो आप उसको अच्छे से समझ पाएंगे और उसको कभी नहीं भूल सकते। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर की इंटरनली वाइंडिंग है। ये हमारा प्राइमरी साइड है तीनों फेज़ का, और ये हमारा सेकेंडरी साइड है। तो इसके हम कनेक्शन करने वाले हैं स्टार स्टार, प्राइमरी में भी स्टार और सेकेंडरी में भी स्टार। तो देखिए यहाँ पर जो star connection होते हैं उसमें बोल रहा है कि एक एक टर्मिनल पर हमारी मेन सप्लाई आ रही है या जा रही है, और जो तीनों वाइंडिंग का एक एक टर्मिनल है वो एक जगह पर शॉर्ट हो रहा है, वहाँ पर हमें न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त हो रहा है।
तो देखिए इसी प्रकार से अगर हम इसके कनेक्शन को करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो एक एक पॉइंट है वो निकाल देंगे सप्लाई आने के लिए या जाने के लिए, इनपुट या आउटपुट के लिए सप्लाई को निकाल देंगे। और इसके जो दूसरा पॉइंट है, दूसरा टर्मिनल बचेगा तीनों वाइंडिंग का, उसको हमें आपस में शॉर्ट करना होगा। जिस प्रकार से हमने स्टार में शॉर्ट हो रहे हैं एक एक टर्मिनल, तो उस प्रकार से हमें इसको आपस में शॉर्ट करना होगा। तो जो शॉर्टिंग पॉइंट होता है, शॉर्टिंग वायर है, वहाँ पर सारे में हमें न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो है इस प्रकार से शॉर्ट कर देंगे तो यहाँ पर हमें न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त हो जाएगा। तो इसी प्रकार से हमें जो सेकेंडरी वाइंडिंग है उसमें भी star connection करना है, तो इस प्रकार से भी इसमें हमें कनेक्शन को करना होगा। तो सबसे पहले एक एक टर्मिनल पर हम आउटपुट के लिए वायर को छोड़ देंगे, निकाल देंगे आगे की साइड, और जो दूसरा पॉइंट है उसको हम आपस में तीनों को शॉर्ट कर देंगे, तो ये हमारा star connection कंप्लीट हो जाता है। अब हम प्राइमरी में star connection करेंगे और सेकेंडरी में डेल्टा। तो प्राइमरी कनेक्शन हमें सेम करना है स्टार जो अभी हमने किए थे, एक एक टर्मिनल जो तीनों बाइंडिंग है उसका एक एक टर्मिनल हमें निकाल देना होगा इनपुट सप्लाई के लिए, और इसके जो दूसरे टर्मिनल बचेंगे उन्हें आपस में शॉर्ट कर देना होगा, जिससे वहाँ पर हमें न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमें इसके स्टार कर लेना होगा। अब सेकेंडरी की बात करें तो देखिए यहाँ पर delta connection को देखेंगे तो जहाँ पर हमारा रेड और ब्लू फेस एक साथ कनेक्ट हो रहा है, यहाँ पर आपस में फेस कनेक्ट होंगे। तो जहाँ पर रेड और ब्लू फेस कनेक्ट हो रहा है वहाँ पर आर फेस निकलेगा हमारा। तो वहाँ पर हमें देखिए यहाँ पर जो रेड है वहाँ पर हम रेड वायर को कनेक्ट कर देंगे यहाँ से ब्लू के साथ। तो इस बाइंडिंग को आपस में शॉर्ट करेंगे, यहाँ से हमें रेड फेस मिल जाएगा। इसके बाद जो रेड वाला दूसरा टर्मिनल है वो कनेक्ट हो रहा है, जो येलो वाला टर्मिनल है, येलो वाली जो बाइंडिंग है उसके एक टर्मिनल से कनेक्ट हो रहा है, तो वहाँ पर हमें बाई फेस मिल रहा है, देखिए यहाँ पर। तो इसी प्रकार से हमें इसको क्या करना है, जो रेड वाला है उसका जो एक टर्मिनल बचा हुआ है उसको शॉर्ट करना है हमारा बाई वाला जो टर्मिनल है उसके एक पॉइंट से। तो इसको हम कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर हमें बाई फेस मिल जाएगा। और इसी प्रकार से देखेंगे तो जो ब्लू वाला पॉइंट है, ब्लू वाली जो बाइंडिंग है उसका एक टर्मिनल बचा हुआ है, तो वो कनेक्ट हो रहा है बाई वाले पॉइंट जो दूसरा टर्मिनल है उससे कनेक्ट होना है, तो वहाँ पर हमें बी फेस मिल जाएगा। तो इस प्रकार से हमारे जो तीनों फेस हैं वो निकल गए हैं आउटपुट सप्लाई के लिए। इसमें कोई भी न्यूट्रल पॉइंट नहीं है, इसमें डायरेक्टली हमारे तीन फेस निकलेंगे जिसको हम आउटपुट में कनेक्ट करेंगे। ये हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग है। तो इसके बाद हम करेंगे delta delta connection, प्राइमरी में भी डेल्टा और सेकेंडरी में भी डेल्टा। तो अभी हमने delta connection सेकेंडरी में किए थे, उसी प्रकार से हमें प्राइमरी और सेकेंडरी में दोनों में करना है। तो देखिए बी फेस और आर फेस जहाँ पर एक साथ कनेक्ट हो रहे हैं वहाँ पर हमें आर पॉइंट मिलेगा, तो इस प्रकार से यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। और जो दूसरा है रेड फेस का और बाई फेस का एक साथ जो कनेक्ट हो रहे हैं जिस पॉइंट पर, वहाँ पर हमें बाई फेस मिलने वाला है। और बी फेस और बाई फेस का जो एक एक टर्मिनल बचा हुआ है वहाँ पर वो दोनों आपस में कनेक्ट हो रहे हैं, वहाँ पर हमें बी फेस मिल जाएगा।
तो इस प्रकार से ये प्राइमरी में हमारा कनेक्शन हो गए और इसी प्रकार से हमें कर देना होगा सेकेंडरी में। तो ये हमारे जो तीसरे प्रकार के कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गए हैं। और इसके बाद हमें करना होगा जो दूसरे कनेक्शन है उसको करना होगा, तो वो है हमारा प्राइमरी में डेल्टा और सेकेंडरी में स्टार। तो देखिए प्राइमरी में हमने डेल्टा है इस प्रकार से रहने देंगे, इसको इस प्रकार से करना है। और जो इसका सेकेंडरी है उसमें हमें स्टार करना होगा, तो हमने पहले भी बताया है। तो स्टार करने के लिए एक एक पॉइंट हमें निकाल देना होगा। तो तीनों बाइंडिंग का एक एक पॉइंट हम आउटपुट सप्लाई के लिए निकाल देंगे। और उसके बाद जो तीनों पॉइंट हैं उनको आपस में शॉर्ट कर देंगे। जो तीनों बाइंडिंग के एक एक पॉइंट बचा हुआ है उनको हम आपस में शॉर्ट कर देंगे, तो वहाँ पर हमें न्यूट्रल पॉइंट मिल जाएगा। तो इस प्रकार से ये हमारे चार तरीके के कनेक्शन होते हैं। तो जो ये वाला जो star connection है ये डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में किया जाता है। तो यहाँ से क्या है, हमें न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त हो जाता है, जिससे हम जो सप्लाई है वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम आपको प्रैक्टिकली बताएंगे कि किस प्रकार से इसके कनेक्शन होते हैं, जिससे आप आसानी से समझ जाएं।